स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel physical education with Nikhil में। मैं हूं आपका physical education teacher Nikhil Badhwar. आज की हमारी वीडियो का टॉपिक होगा various committees and their responsibilities in sports management. यानी हम पढ़ेंगे उन committees के बारे में जिनकी ज़रूरत हमें स्पोर्ट्स को मैनेज करने में पड़ती है, और साथ ही साथ उनकी Responsibilities के बारे में भी जानेंगे कि वो committees क्या-क्या काम करती हैं। इससे पहले हम फंक्शंस ऑफ sports management के बारे में भी पढ़ चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप टॉप राइट कॉर्नर पर क्लिक करके उस वीडियो तक पहुंच सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए बिना समय गवाए बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। सबसे पहले ये जानते हैं कि वो कौन-कौन सी committees होती हैं। वैसे तो इन committees की कोई निर्धारित गिनती नहीं है। जो committees की गिनती है वो हमेशा हमारे बजट पर डिपेंड करती है और टाइप ऑफ इवेंट पर डिपेंड करती है कि हमने किस तरह का इवेंट ऑर्गेनाइज करवाना है और उसके लिए हमारे पास कितने फंड्स हैं। तो उसी के हिसाब से हम अलग-अलग committees बनाते हैं जिससे कि काम को बांटा जा सके। इस वीडियो में हम sports management की बात कर रहे हैं, यानी हम स्पोर्ट्स के इवेंट को कंडक्ट करवाने के लिए जो जो committees की ज़रूरत पड़ती है उन committees के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे ऊपर एक Director होता है या फिर हम उसको Chairman भी कह सकते हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पर आता है organising सेक्रेटरी। फिर उसके बाद अलग-अलग तरह की committees आती हैं जैसे कि publicity committee, transportation committee, boarding and lodging committee, reception committee, decorations and ceremony committee, ground and equipment committee, refreshment and entertainment committee, announcement committee, first aid committee, finance committee, press and media committee और Certificate Committee. एक बात मैं यहाँ पर क्लियर करना चाहूँगा कि हम यहाँ पर सभी committees के बारे में नहीं पढ़ रहे, मैं आपको मेन committees के बारे में बता रहा हूँ जिनकी ज़रूरत हमें किसी भी तरह के स्पोर्ट्स इवेंट को कंडक्ट करने में पड़ती है। तो चलिए आगे इनकी Responsibilities समझते हैं कि ये committees कौन-कौन सी duties को परफॉर्म करती हैं। तो सबसे पहले था Director और Chairman.
तो किसी भी तरह के स्पोर्ट्स इवेंट को ऑर्गेनाइज करने के लिए जो Director बनाया जाता है वो हमेशा हेड ऑफ द institution को बनाया जाता है। आगे इसके काम को भी तीन भागों में बांटा गया है, pre वर्क, during वर्क और post वर्क। सभी committees के काम को इसी तरह से बांटा गया है। तो अगर हम pre वर्क की बात करें तो pre वर्क इसका काम है कि टूर्नामेंट को प्लान करना और उसके लिए फाइनेंस को अरेंज करना। during वर्क इसका काम है कि सभी अरेंजमेंट को देखना और जो जो मेहमान आए हैं, जो जो गेस्ट आए हैं, उनका welcome करना, उनका स्वागत करना। post वर्क इसका काम है कि टूर्नामेंट की सक्सेस को समराइज करना। दूसरे नंबर पर है ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी। स्पोर्ट्स इवेंट को कंडक्ट करवाने के लिए जो ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी होगा वो हमेशा हेड ऑफ द डिपार्टमेंट को बनाया जाएगा, यानी head of the sports department को ही ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी बनाया जाएगा। अगर हम इसके pre वर्क की बात करें तो उसका काम होगा कि हर तरह की प्लानिंग करना, किसी भी काम को लेकर हायर अथॉरिटी से बातचीत करनी, उनसे अप्रूवल लेना और सभी तरह के नेसेसरी अरेंजमेंट्स करना। during वर्क उसका काम होगा कि डिफरेंट committee मेंबर्स के साथ कोऑर्डिनेट करना, यानी उनसे अच्छा तालमेल बनाकर चलना। post वर्क की अगर हम बात करें तो इसका काम होगा कि एक फाइनल रिपोर्ट को तैयार करना और सभी committees का धन्यवाद करना। आगे हम डिफरेंट committees के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहली है Publicity Committee. Publicity Committee जो है वो एक मार्केटिंग का काम है, तो इसके लिए मार्केटिंग स्टाफ के मेंबर्स ही चुने जाएंगे। तो इसका काम होता है कि डेट्स, वेन्यूज, इवेंट, इन सभी के बारे में एक अनाउंसमेंट करना, सभी इंस्टीट्यूशंस तक इसकी इंफॉर्मेशन को पहुंचाना कि कौन सा स्पोर्टिंग इवेंट कब होगा, कहाँ होगा और उसमें क्या-क्या इवेंट होंगे। अगली committee है Transportation Committee. तो इसका pre वर्क है कि जितनी भी आउटस्टेशन टीम्स हैं उन सभी को पिकअप और ड्रॉप करने का प्लान तैयार करना कि वो कब कब किस किस टीम को पिकअप करेंगे और कौन से समय में सभी टीम्स को ड्रॉप करके आएंगे, वहाँ तक छोड़ के आएंगे। during वर्क इनकी ड्यूटी है कि सभी आउटस्टेशन टीम्स को ज़रूरत पड़ने पर ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा उपलब्ध करवाना।
post वर्क इनका काम है कि सभी आउटस्टेशन टीम्स को स्टेशन, एयरपोर्ट और बस स्टैंड आदि जगहों तक वापस छोड़ के आना। पांचवी committee है Boarding & Lodging Committee. तो इनका काम है कि हर आउटस्टेशन टीम्स के बारे में डिटेल इकट्ठा करनी और टीम मेंबर्स की गिनती का पता लगाना, जिससे कि वो उनके लिए रूम्स और बेडिंग की अरेंजमेंट कर सकें। during वर्क इनका काम होता है कि उनके लिए अच्छे खाने की अरेंजमेंट करनी, उनके रहने का एक अच्छा बंदोबस्त करना। post वर्क उनका काम है कि जो भी चीज़ उन्होंने जहाँ से ली थी या फिर किसी से बोरो की थी तो उस चीज़ को वापस करना। अगली committee है Reception Committee. इनका pre वर्क है कि टीम की डिटेल्स को चेक करना और उनकी रिक्वायर्ड आइटम्स को पूरा करना। during वर्क इनका काम है कि उनके परफॉर्मेंस को चेक करना, उनके रहने और टूर्नामेंट के समय के बारे में उनको सही जानकारी देना। और post वर्क उनका काम है कि उनसे अगर किसी भी तरह की सिक्योरिटी अमाउंट को लिया है तो उसको रिफंड करना और उनको सर्टिफिकेट्स बांटना। अगली committee है डेकोरेशन एंड Ceremony Committee. तो इनका pre वर्क है कि सभी आउटस्टेशन टीम्स के बारे में डिटेल इकट्ठा करना और उनके लिए रूम्स और बेडिंग का अरेंजमेंट करना। during वर्क इनका काम है कि सभी गेस्ट और ऑफिशियल्स का स्वागत करना, उनको मैनेज करना, ओपनिंग और क्लोजिंग सेरेमनी के दौरान उनके लिए welcome speeches तैयार करना और प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन की सीक्वेंस को फाइनलाइज करना। post वर्क में इनका काम आता है कि किसी भी डिपार्टमेंट से ली हुई चीज़ को वापस करना। अगली committee है Ground & Equipment Committee. इनका pre वर्क है कि प्ले फील्ड्स और टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स जैसे कि इक्विपमेंट्स, स्कोर शीट्स और ऑफिशियल टेबल्स, इन सभी की अरेंजमेंट्स करना। during वर्क इनका काम है कि जो भी स्पोर्टिंग इवेंट कंडक्ट करवाया जा रहा है उससे रिलेटेड इक्विपमेंट को उपलब्ध करवाना। और post वर्क में इनका काम आ जाता है कि सभी इक्विपमेंट्स को इकट्ठा करके उनको वापस करना। अगली committee है Refreshment and Entertainment Committee.
इनका pre वर्क है कि सभी खिलाड़ियों के लिए भोजन और एंटरटेनमेंट यानी मनोरंजन के साधन का अच्छा अरेंजमेंट रखना। during वर्क की अगर हम बात करें तो इनका काम है कि सभी गेस्ट, ऑफिशियल और टीम मेंबर्स को Refreshment देना और साथ ही साथ उनके एंटरटेनमेंट के लिए ओपनिंग और क्लोजिंग सेरेमनी में कोई प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करना। अगली committee है Announcement Committee. तो Announcement Committee का pre वर्क है कि अनाउंसमेंट करने के लिए सभी तरह के स्पीकर्स आदि को अच्छे से चेक करना, अच्छी स्क्रिप्ट को प्रिपेयर करना। during वर्क इनका काम है कि इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट करना, खिलाड़ियों को ज़रूरी सूचनाएँ देना और मैच के दौरान रनिंग कमेंट्री करना। अगली committee है first aid committee. First aid committee में डॉक्टर और नर्सिस की ज़रूरत पड़ती है। इनका pre वर्क है कि किसी भी तरह की दुर्घटना के लिए मेडिकल इक्विपमेंट, मेडिसिन और अच्छे टूल्स का अरेंजमेंट करके रखना। during वर्क इनका काम है कि किसी भी इंजर्ड और सिक प्लेयर के लिए फर्स्ट एड और मेडिकल एड की सुविधा उपलब्ध करवाना। अगली committee है Finance Committee. Finance Committee में अकाउंटेंट्स होते हैं जो कि पैसों का हिसाब रखते हैं। तो pre वर्क में इनका काम होता है कि हर committee से उनके खर्चे की जानकारी लेना और उस खर्चे को करने के लिए हायर अथॉरिटी से परमिशन लेना। during वर्क में इनका काम होता है कि हर committee को अलग-अलग एक्टिविटीज़ को करने के लिए फंड्स प्रोवाइड करना। post वर्क में इनका काम आ जाता है कि टूर्नामेंट की फाइनेंशियल रिपोर्ट को तैयार करना। अगली committee है press and media committee. Press और मीडिया का काम ज़्यादातर Language Teachers को दिया जाता है। pre वर्क की अगर हम बात करें तो इनका काम होता है कि मीडिया को होने वाले टूर्नामेंट के बारे में इन्फॉर्म करना। during वर्क में इनका काम होता है कि प्रेस को देने के लिए डेली रिपोर्ट्स और नोट्स बनाना और साथ ही साथ जो मीडिया पर्सन्स हैं उनके साथ एक अच्छा तालमेल बनाकर रखना। post वर्क में ये टूर्नामेंट के मेन फीचर्स को हाईलाइट करने का काम करते हैं।
अगली committee है Certificate Committee. Pre वर्क में इनका काम होता है कि ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी से ब्लैंक सर्टिफिकेट्स को कलेक्ट करना और उस सर्टिफिकेट को फिल करने के लिए इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस लेना। During वर्क में ये committee खिलाड़ियों की पोजीशन के हिसाब से उनका सर्टिफिकेट फिल करने का काम करती है और post वर्क में इनका काम होता है कि अनयूज्ड सर्टिफिकेट को वापस करना, यानी उसको ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी को लौटा देना। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको सभी committees की duties और Responsibilities का पता चल गया होगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching and take care.